प्रियंका गांधी राजदानी राहपूर पहुंच चुकी है, मुख्यमत्री पुपेश बखेल ने स्वागत किया है, भिलाई में महिला सम्रिद्धी सम्मेलन में वो शामिल होगी, लगाता चुनावी तयारियों में जूटी वी कॉंग्रिस, हर एक मोर्चे पर अड़क रहन प्रियंका गांधी यहां पर पहुंची, तमाम बड़े नेता कतार में खड़े हुए, उनके स्वागत के लिए यहां पर पहुंचे, और हर किसी से अभिवादन स्विकार करते हुए, लगातार आगे बढ़ती गए, प्रियंका गांधी का पहुंचना जब हुआ है, तो सकते हैं कि महिलाओं के लिए एक बड़ी स्वागात आज इस कारेकरम के जरीए भी दी जा सकती है, या कुछ बादे होंगे, कुछ दावे भी हो सकते हैं, जो कि आगामी चुनावी साल के तौर पर आप देखेंगे, अगली बार सरकार बनने पर क्या कुछ करेगी, यह सरका आपते हैं महिलाओं के हित में हो सकता है कि इस बात को लेकर प्रियांका गांधी की तरफ से चर्चा हो, आला कि यह देखना हो गए कि संबудन के दौरान प्रियांका गांधी की तरफ से या कुछ इुछ लिकीन कॉंग्रेसर चो कि अपने इस तर पर हर वोट बैंक को साधने की कोशिश में तमाम ऐसे सम्मिलन आयज़ुत करवारी आज महिला सम्मिलन है से पहले भिलाई में आपने भरोसे का सम्मिलन भी देखा उस दोरान भी तमाम बढ़नेता केंद्रे स्तर के पहुँचे और भरोसा दिया गया कि आगामी समय में भी इसी तरह से जन हितैशी कारे करें बड़ी खबर यही कि प्रियांका गांधी राज़दानी रायपूर पहुँच चुकी है सीधे भिलाई में आप महिला सम्मिलन में शिर्कत करेंगी कॉंग्रिस के तमाम नेताओं की मौझूदगी उस दौरान की यह तस्पीर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं जब प्रियांका गांधी यहां पर पहुँची उनकी स्वागत के लिए 36 गड़ कॉंग्रिस के हर बड़े नेता को यहां पर पहुँचना था जो की कतार के तौर पर आपको नजर भी आ रहे हैं